नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का pathfinder पर। सो हाल ही में अनाउंस किए गए यूनियन बजट में ये घोषणा करी गई थी कि 75 Districts में 75 digital banks बनाए जाएंगे। आप यहाँ पे देख सकते हैं लाइव मिंट की ये खबर है, budget 2022 75 digital banking units to be set up in 75 districts. Now ये वाली खबर क्यों खास है इसके बारे में चर्चा करने वाले हैं एंड क्या वजह है कि हमारी जो गवर्नमेंट है वो डिजिटल बैंकिंग को लेकर इतना ज्यादा बड़ा पुश यहाँ पे देने को तैयार हो चुकी है। चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। इस लेक्चर की पीडीएफ को यदि आप लोग डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ पर दिए गए टेलीग्राम चैनल के माध्यम से कर सकते हैं। इसके अलावा आप लोग जुड़ सकते हैं using this particular handle on the Unacademy app as well. Also बताना चाहूंगा कि Unacademy आपके लिए एक नया ऑफर लेकर आई है जिसमें कि अगर आप लोग कॉम्बो का कोर्स खरीदते हैं तो उसमें आपको 4500 रुपीज का सीधा सीधा डिस्काउंट दिया जाएगा 12 महीने के और 18 महीने के यहां पर कॉम्बोज के ऊपर। इसके साथ ही में आपके लिए ये वाले प्राइसेस भी अवेलेबल कराए जा रहे हैं। ध्यान रखिए, आपको ये वाला कोर्स परचेज करते समय कोड यूज करना है ANIUPSC। अगर आप लोग ANIUPSC कोड इस्तेमाल करते हैं तो आपको ये सारे के सारे बेनिफिट्स मिलेंगे, मेरी पर्सनल गाइडेंस, व्हाट्सएप ग्रुप में एडिशन और 20 बुक्स भी आपके घर तक पहुंचाई जाएंगी। राइट, तो I am sure आप में से जितने भी लोग होंगे उन सभी ने इनमें से किसी ना किसी कंपनी को, किसी ना किसी ऐप को डेफिनेटली इस्तेमाल किया होगा। और ये जो सिलसिला है पिछले 5-6 सालों में हमें ज्यादातर देखने को मिला है। फॉर एग्जांपल पेटीएम हुआ, फ्रीचार्ज हुआ या फिर भीम ऐप हुई। तो ये सारी की सारी जो ऐप्स हैं ये बेसिकली क्या करवाती हैं, ये आपके लिए जो ट्रांजैक्शंस हैं उनको डिजिटाइज करवाती हैं, यानी कि जो पेमेंट्स हैं उनको डिजिटाइज करवाती हैं। अभी कई सारे लोग ऐसे हैं जो कि छोटी छोटी पेमेंट्स करने के लिए अक्सर पेटीएम, मोबीक्विक वगैरह वगैरह जैसी ऐप्स का इस्तेमाल करते आए हैं। और ये वाला जो सिलसिला है ये असल में डीमोनेटाइजेशन के बाद काफी बड़े लेवल पर स्टार्ट हुआ और जो 2 साल पहले कोविड क्राइसिस आई थी उसमें तो इसका जो ट्रांजैक्शंस का नंबर था वो और भी ज्यादा बढ़ चुका था। आपके सामने है 2016 की डीमोनेटाइजेशन के बाद और कोविड क्राइसिस के बाद डिजिटल बैंकिंग हुआ, डिजिटल पेमेंट्स हुआ, इवन फिनटेक के सेक्टर में यानी कि फाइनेंस टेक्नोलॉजी के सेक्टर में जो भी इनोवेशंस हुई थी they have picked up the pace in the country. और आंकड़े आपके सामने मैं दिखाने वाला हूं। ये देखिए, ये आरबीआई का ही एक रिपोर्ट सामने आया था regarding the digital payment systems in India. इसमें इन्होंने दिखाया था कि डिजिटल पेमेंट जो पूरे इंडिया में हो रही थी, यहां पर आप देखिए एफ वाई 2014-15 में you can very clearly see कि ये वाला जो रंग है ये यूपीआई को दिखाता है और यहां पर यूपीआई अवेलेबल ही नहीं था। उसके बाद यहां पर भी अवेलेबल नहीं था, लेकिन यहां पर धीरे-धीरे आना शुरू हुआ था। 16-17 के बाद यूपीआई सडनली काफी ज्यादा बढ़ जाता है और उसके बाद 18-19 में UPI is the highest bar in the entire digital payments, यानी कि पूरे के पूरे डिजिटल पेमेंट्स के आपके इकोसिस्टम में सबसे बड़ा योगदान यूपीआई का ही हमें यहां पर देखने को मिल रहा है। उसके बाद एक और चीज की तरफ आपका यहां पे ध्यान लाना चाहूंगा and that is e money. ये देखिए ई मनी 2014-15 में यहां पर था, उसके बाद थोड़ा और बढ़ा, उसके बाद और बढ़ा, उसके बाद और बढ़ा और अभी जो है ई मनी ये सेकंड नंबर पे पहुंच चुका है। क्लियरली we can see कि जो आपका ई मनी और यूपीआई की पेमेंट्स हैं वो पिछले कुछ वर्षों में काफी तेजी से बढ़ रही हैं। और ये डेटा अगेन केवल 18-19 के फाइनेंशियल ईयर के अंत तक का ही है। उसके आगे अगर आप देखेंगे तो ये वाली चीज सामने आती है दैट पैंडेमिक की वजह से जो हमारे एनपीसीआई प्लेटफॉर्म्स के ऊपर हुई ट्रांजैक्शंस हैं उनमें जो वॉल्यूम और वैल्यू है उसमें काफी ज्यादा बढ़ोतरी देखने को मिली है। As you can see very clearly over here, ये आपको केवल ऊपर जाता हुआ नजर आया है और यहां पर भी आपको ये केवल ऊपर जाता हुआ ही नजर आया है। ऑब्वियसली 2020-2021 का जो फाइनेंशियल ईयर था तो कोविड क्राइसिस स्टेबलाइज होने के बाद यहां पर जो पीक थी उसके बाद ये थोड़ा सा स्टेबलाइज हुआ है, but yes we can say कि ये आपका जो ट्रांजैक्शंस हैं वो पिछले कुछ सालों के संदर्भ में तो काफी ज्यादा डेफिनेटली बढ़ चुकी हैं। इसी के चलते यहां पर जो हमारी केंद्र सरकार का अनाउंसमेंट था वो काफी बड़े मायने रखता है। इन रिसेंट ईयर्स ये हमारी न-, जो फाइनेंस मिनिस्टर है निर्मला सीतारमन जी, उनके द्वारा कहा गया digital banking, digital payments and fintech innovations have grown at a rapid pace in India and the government has been continuously encouraging them to ensure that the benefits of digital banking reach every nook and corner of the country in a consumer friendly manner. और इसीलिए यहां पर यह वाला कदम लिया गया है कि हम लोग 75 digital banks को 75 Districts में सेटअप करने वाले हैं। नाउ ये आंकड़ा 75 क्यों लिया है? बिकॉज आपको मालूम होगा कि हम लोग जो है 75 इयर्स ऑफ इंडिपेंडेंस को मार्क कर रहे हैं and that is why the country has chosen number of 75 over here. Now ये भी आप देख सकते हैं कि जैसे ही ये अनाउंसमेंट हुई थी उसके इमीडिएटली बाद, आ, बजट के अनाउंसमेंट के दिन यहां पर जो पेटीएम के शेयर्स हैं वो काफी ज्यादा खैर जंप भी कर गए थे। खैर नाउ ये वाली अनाउंसमेंट को आपको इंडिविजुअली नहीं पढ़ना है, आपको इसको किसके साथ लिंकअप करना है कि एक तरफ हम लोग digital banks को लेकर आने वाले हैं, दूसरी तरफ सरकार ने डिजिटल करेंसी की अनाउंसमेंट करी है कि वो कहा जा रहा है कि ये हमारी जो है अर्ली 2023 में आकर के डिजिटल करेंसी भी अवेलेबल करवा दी जाएगी, जो कि आपको मालूम होगा, आपने नाम सुना होगा समथिंग कॉल्ड एज सीबीडीसी, जो कि सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसी है, जो कि हमारा आरबीआई ही यहां पे लेके आने वाला है। तो ये वाली जब डिजिटल करेंसी आई, लाई जाएगी तो डेफिनेटली ये उसी चीज में और एक बड़ा कदम होने वाला है। एंड इसके साथ आपको एक और चीज देखनी है कि हमारी जो इंटरनेट बैंकिंग की सुविधा है, जो कि अभी तक केवल और केवल कुछ ही बैंक्स में अवेलेबल थी, उसको अब हम लोग इंडिया का सबसे बड़ा नेटवर्क जो कि Post Office का है वहां पर भी अवेलेबल करवाने वाले हैं। ये वाली खबर भी इस साल के बजट 2022 के द्वारा ही दी गई है और ये कहा गया है that the government has announced that all 1.5 lakh post offices in the country will be linked to the core banking system. इसका फायदा क्या होगा? This will basically enable people to access their accounts online and also transfer money within the post office accounts and to the other banks. Now इसका फायदा क्या होगा कि जो रिमोट एरियाज में, जो दूर दरार के इलाकों में जहां पर इंटरनेट बैंकिंग अवेलेबल नहीं थी बिकॉज ऑफ Post Office, वो भी अवेलेबल करवाई जाएगी। तो ये भी एक कदम है through which the country is moving towards the digital banking. और आगे जाकर यही जो Post Office के अकाउंट्स होंगे इनको फिर लिंक किया जाएगा यूपीआई के माध्यम से। अगेन सारा का सारा जो बेसिकली सिलसिला है वो पेमेंट्स की तरफ ही, डिजिटल पेमेंट्स की तरफ ही फिलहाल ड्राइव किया जा रहा है।
by the current government. So देखते हैं कि इसका इंपैक्ट क्या होता है। ऑब्वियसली जो कदम है वो सही दिशा में लिया गया है, सही मंशा के साथ लिया गया है, लेकिन ऑब्वियसली डिपेंड करेगा कि इसके आउटकम्स किस तरीके से हमें देखने को मिलते हैं। दोस्तों फिलहाल के लिए वीडियो में इतना ही। जाने से पहले आपको बता दूं कि हमारी एनसीईआरटी ज्योग्राफी क्लास 9 की सीरीज चल रही है, जिसमें कि हम लोग आज आपके साथ सेट नंबर 4 में डिस्कस करेंगे चैप्टर नंबर 4। दोपहर 4 बजे 8 फरवरी को आपको इसमें जुड़ना मेरे साथ नहीं भूलना है। इसका लिंक नीचे पिन कमेंट में आपके लिए अवेलेबल करवा दूंगा। और इसके साथ ही मैं ANIUPSC कोड इस्तेमाल करते हुए आप लोग अगर आइकॉनिक का कोर्स खरीदते हैं तो आपको यहाँ पे डिस्काउंट्स मिलेंगे और साथ में मेरी पर्सनल गाइडेंस भी अवेलेबल करवाई जाएगी। साथ ही में ये वाले बैचेस भी आपके लिए उपलब्ध करवाए जाएंगे और ये वाले बैचेस आपको मेरी तरफ से भी अवेलेबल करवाए जाएंगे। इसी के साथ आपसे लेता हूं विदा। Thank you so much for listening. Stay tuned and stay safe.